बुझी हुई मशाल कभी प्रकाश नहीं देती। eknath shinde ने शिवसेना के गढ़ कोंकण से उद्धव ठाकरे पर साधा निशाना। शिवसेना यूबीटी का चुनाव चिन्ह मशाल है। इसको लेकर मुख्यमंत्री eknath shinde ने उद्धव ठाकरे गुट पर निशाना साधते हुए कहा कि बुझी हुई मशाल कभी प्रकाश नहीं देती। मुख्यमंत्री ने सोमवार को यह बात शिवसेना के गढ़ समझे जाने वाले कोंकण में कही। वह अपने शिव संकल्प अभियान के तहत कोंकण के राजापुर में आयोजित एक सभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि शिवसेना का जन्म जरूर मुंबई और ठाणे में हुआ है, लेकिन अगर शिवसेना वास्तव में कहीं बढ़ी तो वह कोंकण में बढ़ी। मुंबई और ठाणे शिवसेना का शरीर है, जबकि रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग शिवसेना के फेफड़े हैं। लेकिन इस कोंकण को विकास के नाम पर केवल आशा ही दिखाई गई, परंतु अब कोंकण के लोगों को सही मायने में न्याय मिलेगा। हमारी सरकार के आने से पहले कोंकण में आने वाली सभी योजनाएं ठंडे बस्ते में थी। कोंकण का विकास भी अवरुद्ध हो गया था, लेकिन हमारी सरकार आने के बाद कोंकण के विकास को एक बार फिर रफ्तार मिली है। शिंदे ने कहा कि हमारी सरकार ने कोंकण के लिए विशेषकर रत्नागिरी सिंधुदुर्ग जिले के लिए 1200 करोड़ की योजना की घोषणा की है। हमने इस बजट के प्रथम चरण में 200 करोड़ रुपए उपलब्ध कराए हैं। हम कोंकण में 100 करोड़ की लघु सिंचाई परियोजना शुरू कर रहे हैं। हमने मछुआरों के लिए 50 करोड़ रुपए के राहत कोष की घोषणा की है। साथ ही हम समृद्धि हाईवे की तर्ज पर मुंबई सिंधुदुर्ग गोवा एक्सप्रेस वे भी इसी साल शुरू कर रहे हैं। हमने medical college, multi speciality hospital भी शुरू किए हैं। साथ ही कोंकण के विकास के लिए हमने क्षेत्रीय विकास प्राधिकरण बनाया है और इसके लिए 500 करोड़ का प्रावधान किया है। कोंकण की जनता का बाला साहेब ठाकरे से अटूट रिश्ता। उन्होंने कहा कि कोंकण की जनता का हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे से अटूट रिश्ता है। शिवसेना और शिवसेना के धनुष बाण के प्रति उनकी प्रतिबद्धता एक दूसरे से जुड़ी हुई है। यह धनुष बाण भगवान श्री राम का धनुष बाण है, बाला साहेब का धनुष बाण है और आम जनता का धनुष बाण है। हमने सत्ता के लिए नहीं बल्कि सिद्धांतों के लिए लड़ाई लड़ी। हमें क्या मिलेगा इसके बजाय इस राज्य को क्या मिलेगा, इसके बारे में हमने सोचा। इसीलिए असली शिवसेना और धनुष बाण हमारे पास है और इस धनुष बाण के साथ कोंकण की जनता हिंदुत्व के दुश्मनों और विघ्न संतोषी लोगों को नष्ट किए बिना नहीं रहेगी।